अस्सलाम वालेकुम। आप वीडियो में देख रहे हो ना MUTTON BIRYANI, जो मैं Eid Special Layers Wali Mutton Biryani को बनाई हूँ। मैं आप सबके साथ इस रेसिपी को शेयर करूँगी। चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। स्टोव ऑन करके कुकर रख ली हूँ मैं। अब इस कुकर में ऐड करते हैं अच्छे से क्लीन किया हुआ मटन को। मटन को ऐड करने के बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा Salt को ऐड करके, थोड़ा सा पानी को ऐड करके इसको फोर विजिल्स आने तक बॉईल करना है। मैं कुकर में इस मटन को डाल ली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा Salt को ऐड करके इसको लिड क्लोज करके रख लेते हैं फोर विजिल्स आने तक। जब ये फोर विजिल्स आकर कुकर ठंडा हो जाएगा फिर मैं ओपन करके देख लेते हैं। अब देख सकते हो लिड ओपन कर लेते हैं। मटन अच्छे से बॉईल हो गया है, अभी अच्छे से गल भी गया है। अब देख सकते हो वीडियो में। मैं इसको मटन को अलग से निकाल लेती हूँ और इसका पानी अलग से रख लेते हैं। अब देख सकते हो जो मटन स्टॉक को साइड में रख लेते हैं और मटन के पीसेस को भी अलग से निकाल ली हूँ एक प्लेट में। अभी मैं एक मसाले को प्रिपेयर कर लेते हैं, जो Green chilli, ginger garlic को ग्राइंड करके एक paste बना लेते हैं। अब ज़्यादा स्पाइसी खाते हो तो थोड़े Green chilli इसको ज़्यादा भी कर सकते हो। अब देख सकते हो बारीक से paste कर ली हूँ मैं इसको, इसको साइड में रख लेते हैं। अभी फिर से मैं एक बाउल ले ली हूँ, स्टोव ऑन करके एक बाउल रख ली हूँ। इसमें ऐड करेंगे Oil. मैं Oil को थोड़ा कम ही ऐड करती हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा मटन में थोड़ा सा चिकनापन था, थोड़ा सा चर्बी था, इसलिए मैं थोड़ा कम ही यूज़ करी हूँ। अभी इसमें ऐड करते हैं Onions. मैं सबसे पहले खड़े मसालों को ऐड नहीं करी हूँ क्योंकि मुझे थोड़े से Onions को निकालना था गार्निशिंग के लिए, इसीलिए आप देख सकते हो Onions को ब्राउन होने तक पका लेते हैं। Onions अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। अभी इसी में ऐड करती हूँ Tomatoes. Tomatoes को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इसमें ऐड करते हैं जो ग्राइंड किया हुआ Green chilli, ginger garlic का paste. जो Green chilli इसका paste को ऐड कर ली हूँ, इसको भी थोड़ा सा सौते कर लेते हैं। फिर इसमें ऐड करते हैं खड़े मसाले।
खड़े मसालों में तेज़पत्ता, shahi jeera, javitri, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, cinnamon, cloves, star anes को ऐड कर लेते हैं। इन सबको थोड़ा सा सौते कर लेते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे पाउडर मसाले।
हल्दी पाउडर, Red chili powder, धनिया पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और Salt. इन सारे पाउडर मसालों को ऐड करके इसको भी अच्छे से मिक्स करके सौते कर लेते हैं। आप देख सकते हो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इसको सौते होने के लिए रख लेते हैं। और इसमें थोड़ा सा बस लिटिल बिट ऑफ पानी को ऐड करती हूँ क्योंकि ये मसाले जले ना, थोड़ा सा पानी को ऐड करना है। अभी आप देख सकते हो ये अच्छे से टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अभी इसी में ऐड करते हैं बॉईल किया हुआ मटन को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे मसालों का फ्लेवर मटन में चले जाएं, वो अच्छे से कुक हो जाएं। इसको फाइव मिनट्स के लिए मसालों के साथ अच्छे से मटन को पका लेते हैं। आप देख सकते हो वीडियो में सबसे पहले मैं अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूँ मसालों के साथ मटन को। फिर मैं इसको पकने के लिए एक फाइव मिनट्स के लिए छोड़ देती हूँ। अब देख सकते हो इसको अच्छे से भून ली हूँ मैं मसालों के साथ। अभी इसी में ऐड करते हैं जो बीट किए हुए थिक curd को। एक छोटा सा टिप है, जब भी आप दही को ऐड करते हो बीट करके ही ऐड करना मटन में। जो ग्रेवी जो ग्रेवी बनाते हो या फिर बिरयानी बनाते हो आप, जो कोई भी कोरमा बनाते हो, जो दही को ऐड करना हो तो बीट करके ही ऐड करना। अभी मसालों के साथ मटन में दही को भी अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अभी इसी में ऐड करते हैं जो मटन स्टॉक को, जो मटन को बॉईल किया था उसी वाटर को ऐड कर लेते हैं। मैं दूसरा कोई भी वाटर को एक्स्ट्रा ऐड नहीं करी हूँ, जो मटन के जो बॉयल किया था उसी वाटर को ही डाल ली हूँ मैं। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर पकने देते हैं इसको फाइव टेन मिनट्स के लिए। जब तक पकाना है Oil सारा ऊपर आ जाना चाहिए और थोड़ा सा थिक भी हो जाएगा ये। आप देख सकते हो ये अच्छे से कुक हो गया है। अब इसी में ऐड करते हैं Coriander को ऐड कर लेते हैं और पुदीने को भी, जो Coriander को बारीक से चॉप कर ली हूँ मैं, दोनों को ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हो अभी जो मटन का ग्रेवी है उसमें तो अभी थोड़ा सा लिक्विड है, उसको भी अच्छे से थिक होने तक पका लेते हैं। अभी इसी में ऐड करते हैं फिर मैं बिरयानी पाउडर। बाहर से लाया हुआ बिरयानी पाउडर हो या फिर घर पे बनाया हो, आपकी पसंद है, उसको भी ऐड कर लेते हैं और इसको भी अच्छे से मिक्स करके पकने के लिए छोड़ देते हैं। अभी मैं लिड क्लोज़ कर लेती हूँ। आप देख सकते हो लिड ओपन करके देखते हैं ये अच्छे से कुक हो गया है। अभी मैं इसको स्टोव ऑफ करके साइड में रख लेते हैं।
अभी आप देख सकते हो मैं इसको फाइव मिनट्स के बाद मैं इसको फिर से ग्रेवी को देख लेती हूँ, क्योंकि इसका ऊपर से सारा Oil आ गया है। मैं इसी Oil को अलग से कटोरी में निकाल के रख लेती हूँ ताकि मैं दम दम देते समय मैं इसको यूज़ कर सकूँ। अभी हम चावलों को पका लेते हैं। मैं फिर से एक और बाउल ले ली हूँ, उसमें ऐड करी हूँ पानी को। जब पानी में जो तेज़पत्ता, shahi jeera, cinnamon और cloves को और एक इलायची को ऐड कर ली हूँ। जब इसमें Salt को ऐड करूँगी, थोड़ा सा Oil को भी ऐड करूँगी। पानी बॉयल होने तक वेट करते हैं। आप देख सकते हो इसमें Oil को भी ऐड कर ली हूँ। अब अच्छे से पानी बॉयल पानी बॉयल होने तक वेट करते हैं। आप देख सकते हो इसमें Oil को भी ऐड कर ली हूँ। अब अच्छे से पानी बॉयल होने तक वेट करते हैं। आप देख सकते हो पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। फिर भी मैं इसमें चावल को ऐड नहीं करी हूँ क्योंकि जो खड़े मसालों का फ्लेवर है सारा पानी में आ जाए, इसलिए मैं अभी चावल को ऐड नहीं करी हूँ। अभी टू मिनट्स के लिए पका लेते हैं इसी तरह से। फिर मैं खड़े मसालों को भी निकाल लूँगी। अभी आप देख सकते हो टू मिनट्स के बाद मैं थर्टी मिनट्स के पहले बासमती राइस को सोक करके रख ली थी। उसी बासमती राइस को ही मैं पानी में ऐड करती हूँ। आप चाहे तो नॉर्मल राइस को भी ले सकते हो। मैं चावलों को फुल कुक नहीं करूँगी, बट 75 टू 80 परसेंट ही फर्स्ट लेयर कुक करूँगी मैं, क्योंकि ये Layers Wali Biryani है। आप वीडियो को स्किप मत करना, आप देखते रहना मैं किस तरह से चावलों को पकाऊँगी और किस तरह से लेयर्स पे लेयर्स डालती जाऊँगी। मैं खड़े मसालों को जो निकाल ली हूँ, तेज़पत्ता और cinnamon को। अभी मैं जब तक चावल कुक होते हैं तब तक मैं एक पतीला ले ली हूँ। मैं इसमें ऐड करेंगे Oil. Oil को अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं सारे पतीले पे। आप देख सकते हो सारा Oil को अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं, क्योंकि इसी पतीले में ही मुझे लेयर्स बाय लेयर्स बिरयानी को दम के लिए छोड़ना है। अभी आप देख सकते हो जो चावल को 75 टू 80 परसेंट तक कुक हो गए हैं। फुल कुक नहीं करना, जो फर्स्ट लेयर डालते हैं वो तो चावल 75 परसेंट ही कुक होना है। अभी मैं चावल को ले लेती हूँ। जो 75 परसेंट ही कुक हुई है चावल, उसी चावल को उठा के मैं इस पतीले में डाल लेती हूँ। इसको भी अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं। जो चावलों का गर्मा गर्म चावलों का सारा धुआँ कैमरे के तो <laughs> धुआँ फैल गया है। अभी आप देख सकते हो चावल को अच्छे से स्प्रेड कर ली हूँ मैं। अभी इसी पे ऐड करते हैं जो मटन की ग्रेवी को, जो हम पहले से पकाए हुए जो मटन की ग्रेवी को ऐड कर लेते हैं। इसको भी अच्छे से स्प्रेड करना है। फिर से बोलती हूँ मैं 75 टू 80 परसेंट ही कुक किए हुए चावल को फर्स्ट लेयर पे डालना है।
अभी हम सेकेंड लेयर को डाल लेते हैं। सेकेंड लेयर को भी 85 टू 90 परसेंट ही कुक करते हैं। आप देख सकते हो, इसको भी अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं, फिर से ऊपर से ग्रेवी को डालते हैं। फिर हम लास्ट लेयर डालते हैं चावलों को, वो भी 95 टू 97 परसेंट ही कुक होना है, 100 परसेंट कुक नहीं करना, वरना चावल खिले खिले नहीं बनते हैं। जब दम होंगे चावल खिले खिले बिल्कुल भी नहीं बनते, थोड़ा स्मैशी स्मैशी हो जाते हैं। हमें तो ईद पे खिले खिले चावल चाहिए, तो परफेक्ट रेसिपी आप देखना ज़रूर। अब देखिए सेकेंड लेयर भी हो गया है। अभी हम थर्ड लेयर को ऐड कर लेते हैं। अब देख सकते हो थर्ड लेयर, थर्ड लेयर भी आप चावल को देख सकते हो। इस पे अच्छे से चावल को डाल ली हूँ। अभी ऊपर से डालते हैं coriander जो बारीक से कटे हुए, फिर रेड फूड कलर जो kesar का दूध थोड़ा सा। फिर इसमें ऐड करते हैं जो brown onions जो पहले हम निकाल के रख लिए थे, जो brown onions को ऐड करते हैं। फिर मैं ऐड करूँगी जो ग्रेवी में से जो Oil को निकाली थी मैं कटोरी में, उसी Oil को भी ऊपर से डाल लेते हैं। अभी एक प्लेट क्लोज करके इसको दम होने के लिए छोड़ देते हैं। आप चाहे तो फॉइल पेपर को भी यूज़ कर सकते हो। अभी मैं थ्री मिनट एक तवा रख लेती हूँ। तवा रख के इसको थ्री मिनट्स के लिए हाई फ्लेम में, twenty five to thirty minutes के लिए लो फ्लेम में इसको दम होने के लिए छोड़ देते हैं। ऊपर से कोई वज़न का से भारी सा बर्तन भी रख दीजिए, बहुत अच्छे से दम हो जाएगी बिरयानी। ट्वेंटी फाइव मिनट्स हो गया है। अभी हम बिरयानी को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो माशाअल्लाह कितनी कलरफुल, कितनी खुशबूदार बिरयानी रेडी हो गई है। जब हम इफ्तारी के बाद इसको टेस्ट करेंगे, आप देख सकते हो वीडियो में कितना खिला खिला बना है चावल। एकदम परफेक्ट रेसिपी, परफेक्ट टिप्स और ट्रिक्स के साथ आपको मैं बताई हूँ। बहुत ही मज़े की बिरयानी आप ईद पर ज़रूर ट्राई करना। आप देख सकते हो चावल थोड़े से भी स्टिकी स्टिकी या फिर स्मूथ से चावल नहीं बने हैं, बहुत ही मज़े के चावल बने हैं। आप देख सकते हो नीचे पतीले पर भी थोड़ा सा भी चावल को चावल जला नहीं है, बहुत ही क्लीन है बर्तन भी। बहुत ही मज़े की बिरयानी आपको प्लेट में निकाल कर भी दिखाती हूँ मैं। आप देख सकते हो वीडियो में मैं प्लेट में निकाल ली हूँ बिरयानी को। कितना खिला खिला चावल, कितना मज़े का, और मटन भी अच्छे से कुक हो गया। आप लोग भी पहले से ही मटन को बॉईल करके रख लेना। जब ईद के दिन तो बहुत सारे काम होते हैं, स्पेशली लेडीज़ को, जो आप एक दिन पहले से ही मटन को अच्छे से बॉईल करके रख लेना, या फिर चिकन बिरयानी हो तो मैरिनेट करके रख लेना। बहुत आसानी से आप चलते फिरते ईद के दिन आप बिरयानी बना सकते हो। बिरयानी बनाना इतना बड़ा मुश्किल नहीं है, बहुत आसानी से बिरयानी बना सकते हो, लेकिन आप तैयारी पहले से ही करके रखें तो। Eid Special Layers Wali Mutton Biryani की रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपके दुआ में हमें भी शामिल कीजिए। अल्लाह हाफिज़।